तो रिसेंटली एमेजोन के उपर मैंने एक इंट्रेस्टिंग टीडब्लीए से बाइक है क्योंकि मुझे उसका डिजाइन इंट्रेस्टिंग लगा अब मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ ट्रूक बीडीजी थ्री टीडब्लीए से बार में और जैसे आप देख सकते हो आखे इंट्रेस्टिंग लगा इस प्रोड़क का अब मैंने अल्रेडी अन्बोक्स किया है वर बता दू कि इस तरीके के बॉक्स पैकेजिंग में आता है कुछ बेसीक स्पेक्स आपको बॉक्स के उपर ही पता चल जाएंगे लिंक्स प्रोड़क के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आपको चेकाउट करना होगा तो आप चेकाउट कर सकते हो वैसे बॉक्स के अंदर आपको यहाँ पर यूजर मैनुवल मिलता है वारेंटी गार्ड मिलता है एक्स्ट्रा एयर टिप्स मिल जाएंगी और चार्जिंग के लिए टाइप सी केबल मिलती है तो यह थोड़े टाइम में जो है यहाँ पर अपने आप कलर चेंज करेगा बाकी प्लास्टिक की क्वालिटी मुझे इतनी जाद अच्छी नहीं लगी और एक चीज जो और अच्छी नहीं लेगी वह है कि यह जो लिड है यह थोड़ा सा यहाँ पर वाबल करता है तो यह थोड़ काफी श्ट्रॉंग है अगर मैं इस तरीके से शेक भी करता हूँ तो यहाँ पर नहीं गितते हैं यहाँ बात करो तो काफी अच्छा है आपके यह साइज अगर छोटे भी है तो कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं आगी काफी अच्छे से फिट हो जाते हैं इनका एक ओवर जैसे ही आप इसे बर्स के अंदर यानि की केस के अंदर डालते हो तो यह लाइट जो है अपने आप यहाँ पे जनना स्टार्ट हो जाएगी अब यह जो है चार्ज कर रहा है यहाँ पे यह बर्स को तो बस यही बेसिक ओवर्व्यू है और बेसिक चीजे है इस TWC बार में बेसिक स्पेक्स के अगर मां बात करूँ दोस्तों तो जल्दी से आपको बता देता हो ब्लूटूथ 5.1 का सबोर्ट है इसके अंदर और IPX4 की रेटिंग है यानि कि जिम करते हैं पर आपको पसीन आता है या फिर पान यह थोड़ा सा स्प्रिंकल कर देते हो तो इन दोनों गोड़नों तो जाएगा या पर जैसी आप दोने फीचर किया है और दोने यह फिचर नहीं देगा है तो डेफिनईटली यह एक हाई लाइट ता इस के अंदर है तो रिसपोंस टाइम काफी क्विक होगा तो अ आगे जरूर्ज का लीजए वैसे आए कैंसलेशन कंपनी ने बता है यहां पर इतना ज्यादा कुछ अच्छा फीचर नहीं लगा हूँ मुझे इतना ज्यादा कुछ पता नहीं चला तो बी आनेस्ट फू मैं काऊंगा कि एक गीमिक की फीचर है एक और चीज एक प्लेगा है के साथ में बात करो यहां पर इंडिविजल एयरबट्स के सिंगल चार्ज के बैक अगर मैं बात करो तो यहां पर 5-6 आपको सिंगल चार्ज पर बैक अप मिलेगा विट ताइम यह थ और बर्स को जो है केस से बाहर निकाले और पैर हो जाएगा तो यह बीसिक पैरिंग है अब कोई डेडिकेट एप्लिकेशन इसके साथ सब्सक्राइब नहीं है तो आपको एप्लिकेशन से अगर कोई कंट्रूल चेंज करना है तो वह आप नहीं कर पाऊंगे जो सीरी जो है अक्टिवेट हो जाएगा और लेफ्ट पर अगर आप ट्रिवल टाप करते हो तो यह सेंसर का जो अप्शन है वह ओन हो जाएगा नेक्स ट्रैक प्ले करने के लिए आपको यहां पर राइड बर्ड पे दो सेकेंड प्रेस करके रखना है तो प्रिवेस ट्रैक प चब्दों में बताने की जो हमें कोशिश करूंगा यहां पर आपको बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा पंची बेस पसंद तो वह इसके अंदर आपको नहीं मिलेगा हाला कि पंची बेस इसके अंदर है बट मैं बोल सकता हो कि वह 50 परसंट तक ही है इतना ज्यादा भी पंची नहीं है तो यह जो एक्स्ट्रा पंची बेस पसंद करते हैं वह डेफिनेटली थोड़े से डिसपॉइंट हो जाएंगे वोकल अच्छे से सुनाए देते हैं इसके अंदर उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है इंस्टूमेंट भी काफी अच्छे से निकल के आते हैं साउंड सेपरेशन भी काफी अच्छा है वहाँ पर भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है जो चीज मुझे मिसिंग लगी वो यह है कि थोड़ी सी क्लारीटी और होती तो मुझे एक्स्पिरियंस थोड़ा सा और अच्छा हो सकता था याप मैंने बहुत सारी यूज यूज किये है ब वोकल्स का जो साउंड है वो भी अच्छा निकल के आता है और पंची बेस मिल जाएगा बस एक्स्ट्रा पंची नहीं अब बात करूंगा इसके माइक टेस्ट की तो माइक टेस्ट भी जो है आप एक पर पहले सुन लीजी तो दोस्तों यह जो आडियो आप सुन रहे हो यह जो यह जो है और आपको पता चल जाएगा तो यह था रूप टेस्ट तो दोस्तों माइक की क्वालिटिय आपको कैसी लगी यार कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना आप जितने बार मैंने इसे कॉल लिया है कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ है जब मैं किसी के साथ था कॉल पर तो उन्हें मेरी वॉइस जो है प्रॉपर ली आ रहे थी तो आज सच कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ हाँ अगर आप बहुत नॉइजी एन्वार्मेंट में हो तो वहाँ पर थोड़ी सी ड इसे ट्रिपल नाइन में बाई किया था तो ओफर में प्राइस दोस्तों कम ज्यादा होते रहते एक बार फिर से बोल दू लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप जरूर से चेक आउट कर लिजे मेरा फाइनल ओपिनियन में आपको शॉर्ट में बता देता बाई किजिए अगर आप 1200 तक स्पेंड करने के लिए रेडी है तो बोट के एर डॉक्स 141 प्रिफर कीजिए उसकी क्लारेटी इससे ज्यादा है और बेस भी उसमें आपको पंची देखने मिल जाएगा तो वह डेफेनेटल काफी अच्छा है उसका रिवीव चैनल पर है व स्टरी होती तो अच्छा होता और कोई आप का सपोर्ट नहीं है तो आपको जो कंट्रोल सकर चेंज करने के आदत होगी तो यार वो इससे हम नहीं कर पाएंगे वरना बाकी प्रोज में फीचर्स बहुत ज्यादा है इन्या डिटेक्शन है और लो लेटेंसी है तो यह सारी यही तो यही था आज के इस वीडियो में आप डेफिनेटली बताइए कि आपको यही यही बहुत ज्यादा प्रसंद आए वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए जाते हैं चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए मिलता हूं नेक्स वीडियो में थैंक्यू